बोलोग को खास बनाते हैं और आपको खास जीजे दिखाते हैं यह है वो खास जगह है और यह हम लोग का पूराना घर है तो यह बाहर से कुछ इस तरह से हैं चलि अंदर दिखाते हैं आप लोगर को ये हैं अंदर से नजारा ये हम लोगा घर पूरी तरसे तोट गया है तो दिखाइद दे लाओक आप लोग को और इधर से यह सब इधर यह पुरा तरह पूरी तरह से तोड़ गया है here पर नहीं एक पर तो इस घर मेड़ोरो यह और रूम यह पर दुछ है यह भापाट वाहर तो हम लोगों ने अभी हाली में लगए कि एक साल गया है तो हम लोगों ने खेट भी घर बनवाया था अंधर से ने जारा दिखाते हैं आपों को देखें यह अंधर कर न जा रहा है यह तूट गया है अंदर से पूरी तना से और एक छोटी से ताल लगा पड़ा यहां पर अभी भी तो एक यहां पर आलमारी होती थी तो इसमें दो रैंक है एक उपर का एक नीचे का उपर हम अपनी किताब रखते थे और नीचे हमारी सिस्टर जी किताब रखते थे इस एरिया में खाना बनता था हम लोग का और यहां पे खाट पड़ी रहती थी और एक खाट हम लोग यहां बीच में डालते थे तो इस रूप में पूरी सारी समाने रखी रहते थी और यहां पर रहते थी तो यहां पर जब कोई जैसे कोई आज़ एक रहता था नहीं मौनमान तो बड़ा ही ओड लगता था बेकाल लगता था क्योंकि जगह ही कम थी जो हम लोग यहीं पर अजिस्ट करते थे और बाकी बारिस के समय में इतनी बुरी हालत हो जाते थे कि यह चूने लगता था क्योंकि यह मिट्टी वाला घर है इस दर्वाजे के बगल में यहां पर हम लोग पढ़ते थे वह बोरी बिचा लेते थे और लाल टें मिट्टी गहर में रहने बड़ा ही आनंद रहता था और क्योंकि यह ठंडा रहता है और बाकी जो हम लोग इट के घर में रहते हैं तो वहां पर कुछ गर्मी रहती है पर यहां पर बहुत ही ठंडा रहता था तो फिलाल यह तो टूट चुका है अब दुबारा बन नहीं सक तो यह आज का व्लाग हमारे पुराने घर के विश्वय में था तो हमने आपको पुराना घर दिखाया तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए का चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करें का मिलते अंगले व्लाग में तब तक के लिए अ झाल